अस्सलाम वालेकुम आप सब कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, मैं भी ठीक ठाक। और सबसे पहले मैं बनाने जा रही हूँ mater paneer। तो ऑयल में मैंने पनीर ऐड कर दिया है। पनीर को हम सोते कर लेंगे और हमने क्यूब्स की शक्ल में हमने कट किया था। और इसे सोते करने के बाद हम प्लेट में निकाल लेंगे। और इसी ऑयल में हम मसाले फ्राई करेंगे और इसे इस पनीर को साइड में कर लेंगे। अब सबसे पहले हम इसी ऑयल में प्याज को लेंगे। दो दरमियानी साइज़ की हमने प्याज ले ली थी, जिसे हमने जूनियन कट किया था। और इसके अंदर हमने लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची और लाल गोल मिर्च और टमाटर एक अदद मैंने काट के इसके अंदर डाल दिया था। इसे फ्राई करेंगे और फिर इसे भी निकाल लेंगे और पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो हम इसे निकाल के पेस्ट तैयार कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड भी कर लेंगे ताकि स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो जाए। देखिए कितना ज़बरदस्त सा पेस्ट तैयार हुआ है। अब इसी ऑयल में हमने ये मसाले लिए हैं, इसे भी हम फ्राई करेंगे और ये पेस्ट जो तैयार किया था वो भी इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ा सा फ्राई करेंगे और इसमें हम मसाले ऐड कर देंगे, हल्दी, धनिया, मिर्ची और नमक। इसे हम थोड़ा सा भुनेंगे और इसके अंदर मटर ऐड कर देंगे। मटर डाल के हम इसे थोड़ा फ्राई करेंगे और थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे ताकि मटर हमारे अच्छे से गल जाएं। पच्चीस मिनट हमने इसे कवर करके रख दिया था ताकि अच्छे से हमारे गल जाएं मटर। और इसके अंदर हम हम दही डाल देंगे हाफ कप और थोड़ा सा भुनेंगे ताकि ये दही का पानी खुश्क हो जाए। अब इसके अंदर हमने पनीर ऐड कर दिया। पनीर डाल के हम हल्का सा भुनेंगे पाँच से दस मिनट। और फिर इसके ऊपर हम सूखी मेथी, हरी मिर्ची और हरा धनिया गार्निश के तौर पे डाल देंगे और इसे पाँच से दस मिनट हम ढककर रख देंगे दम वाली आंच पर। और देखिए ज़बरदस्त mater paneer तैयार हो गया है।